जय मां डाट काली भक्तों, आज का जो वीडियो है ये है दिवाली के लिए। अब आप सभी को पता है अक्टूबर के एंड हफ्ते में दिवाली का प्रारंभ होने जा रहा है। तो हम सब लोग इतने उत्साहित हो जाते हैं, इतने उत्साहित हो जाते हैं, जीवन में ऐसे लगता है कि बहुत सारी खुशियाँ आने वाली है घर पे। नई नई लाइट्स लगा देते हैं, घर की साफ सफाई कर देते हैं, वाइट वॉश पुताई वगैरह करवा देते हैं, मंदिर को, घर को बिल्कुल ऐसा चमका देते हैं जैसे नया जैसा। सबके मन में होती है ना एक्साइटमेंट, और क्यों होती है? सिर्फ और सिर्फ माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए। माँ लक्ष्मी हमारे घर में पधारे और अपना स्थान लें और हमारे घर के अन्न और धन के भंडारे दिन दुगनी रात चौगुनी से भरती जाए। इसीलिए तो हम दिवाली मनाते हैं, है ना? परंतु आपको पता है कि दिवाली में जब हम पूजन करते हैं तो पूजन का कितना बड़ा महत्व है। और कई बार हम देखते हैं कि कई लोगों की दिवाली में दिवाला निकल जाता है। भगवान ना करे ऐसा किसी के साथ हो। और जब आप लोग बोलते हैं हमने बहुत अच्छे से दिवाली में पूजा पाठ अर्चना हवन सब कराया और हमें पूर्णता से फल ही नहीं मिल रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है, क्या हुआ? समझ जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहा हूँ। दिवाली में जो पूजा में आप लोग गलतियां करते हो ना, मुझे लगता है निन्यानबे परसेंट, नाइन्टी नाइन परसेंट लोग दिवाली पे पूजन के समय ऐसी गलतियां करते ही करते होंगे। और इसीलिए आपको दिवाली में पूर्णता से फल नहीं मिलता, जिसके कारण भगवान Ganesh, Lakshmi माँ और धन कुबेर देवता जी आपके घर में नहीं पधारते। पधारते हैं तो धन देते तो हैं, पर कहाँ चले जाता है, कैसे चले जाता है, कुछ भी नहीं पता चलता। आज मैं आपको गलतियों के बारे में एहसास कराने आया हूँ इस वीडियो के माध्यम से। कोई डराने धमकाने की कोई मेरी मंशा नहीं है, सिर्फ और सिर्फ आपको रास्ता दिखाने जा रहा हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ इस दिवाली आपकी खूब सारी लॉटरी लग जाए, खूब करोड़पति बन जाओ, खूब अनधन के भंडारे भर जाएं। बस ये गलतियों को ना करना। वो कौन सी गलतियां हैं उससे पहले मैं आपको गलतियां बताऊं। हमेशा की तरह आप लोगों से निवेदन है, अगर आपकी ज़िंदगी में कोई संकट बाधा है, कोई निवारण नहीं मिल रहा है, जगह जगह जाके थक चुके हो, आपने क्या करना है, आप मेरे न्यू यूट्यूब चैनल का नीचे नाम देख रहे हो ब्लिंक होता हुआ, officialdevibhagwatishakti के नाम से, ठीक इसी नाम से मेरा इंस्टाग्राम प्रोफाइल और फेसबुक प्रोफाइल भी है, officialdevibhagwatishakti के नाम से। वहाँ मैसेज बॉक्स पे जाके आपने मेरे को अपॉइंटमेंट लिख के मैसेज करना है। एक छोटी सी अमाउंट पे करने के बाद आपको टाइम दिया जाएगा, उस निर्धारित समय पे फेसबुक कॉल या फिर इंस्टाग्राम कॉल के माध्यम से आपसे बात करी जाएगी। जो भी प्रॉब्लम होगी डिस्कस करके 101% गारंटी के साथ आपको समाधान दे दिया जाएगा। अब आ जाते हैं आज की वीडियो पे। तो वीडियो जो मैं बताने जा रहा हूँ वो ये है कि दिवाली पूजा का महत्व जो है ना, हर घर में बहुत खास होता है। ये त्योहार न केवल धन समृद्धि का प्रतीक होता है, बल्कि ये हमारे पूर्वजों और जो देवताओं की कृपा पाने का समय भी होता है। दिवाली पर देवी लक्ष्मी की पूजा विशेष रूप से शुभ मानी जाती है। लेकिन कई बार छोटी-छोटी गलतियों की वजह से ना हम पूजा में सही तरीके से विधि नहीं कर पाते हैं।
यहाँ मैं आपको उसी गलतियों का एहसास दिलाने के लिए ये वीडियो को बना रहा हूँ ताकि आपको समझ आ जाए वो गलतियाँ आपने नहीं करनी है इस दीपावली पे, ताकि आपकी दिवाली बहुत शुभ जाए। अब सबसे पहली चीज़ जो आपने ध्यान रखनी है कि पूजा में जल्दबाजी ना करें। पूजा के समय सबसे बड़ी गलती होती है जल्दबाजी करना। ध्यान रखें कि पूजा में मन को शांत रखें, माता लक्ष्मी पर ध्यान केंद्रित करें। पूजा करते समय किसी भी तरह की हड़बड़ी या बेचैनी ना दिखाएं। अपने मन शरीर को शांत रखें और पूजा को पूरे समर्पण भाव के साथ करें। तो जो हमारी ये एक छोटी सी गलती मान सकते हैं हम, पर कई लोगों के घर पे मैंने ये देखा है कि बहुत मतलब शुभ मुहूर्त को लेकर इतनी बेचैनी हो जाती है कि मतलब कई लोग बाजार गए होते हैं, इधर उधर होते हैं, परिवार के लोग नहीं होते, जल्दबाजी में सब करते हैं, हबड़ा दबड़ी में कोई चीज़ छूट जाती है, कोई चीज़ रह जाती है। अब साल में एक बार दिवाली आ रही है और वो साल फिर आपको अगला साल वेट करना पड़ेगा। तो जब पूजा कर रहे हो तो पहले से इतनी तैयारी करके रखें कि उस समय पे हबड़ा तबड़ी ना हो और मन शांत हो। क्योंकि देखो, आपको मैं बता दूं कि माँ लक्ष्मी जो है ना वो चंचल स्वभाव की होती है, तो वो एक जगह पे स्थिर नहीं रहती है। तो वो जब वो स्थिर नहीं रहती तो अगर वही भगत उनका भी स्थिर नहीं रहेगा ना तो फिर मैच नहीं बैठेगा, मतलब वो उनको नहीं स्थापित कर पाएगा। तो उनका जो समय है, समय के अनुसार पूजा ज़रूर करें, पर मन को शांत रखकर, अपनी ध्यान केंद्रित कर कर, उनका ध्यान कर कर तब जाके पूजा संपूर्ण होती है। अगली चीज़ जो है वो बताने वाली ये है कि सही सामग्री का उपयोग करें। बिल्कुल सही सुना, दिवाली की पूजा में इस्तेमाल होने वाली सामग्री का विशेष महत्व होता है। आपको 5 साबुत सुपारी, 25 साबुत लौंग, 5 इलायची, कुछ कौड़ियों का उपयोग करना चाहिए। इन्हें पूजा की थाली में रखकर माँ लक्ष्मी का ध्यान करें। चांदी या तांबे की थाली में पूजा करें। उसके ऊपर एक महीन कपड़ा रखें और ये उपाय आपने बेहद प्रभावशाली तरीके से करना है और ये आपको रिजल्ट भी उतना ही प्रभावशाली और शक्तिशाली देगा। अब जो लोग बोलेंगे कि हम चांदी या तांबा अफोर्ड नहीं कर सकते, तो वो फिर अपने नॉर्मल बर्तन में बस साफ सुथरा होना चाहिए। और धनतेरस में तो एक थाली ले ही सकते हैं, तो नॉर्मल नई थाली आप ले लो स्टील की, वो भी नहीं ले सकते तो कोई बात नहीं, आप यथाशक्ति अनुसार अपनी इच्छा भाव से कीजिए। माँ लक्ष्मी, आप प्रार्थना कीजिए माँ लक्ष्मी से कि इस साल हमें इस लायक बना दे कि अगले साल तेरे लिए चांदी या तांबे की थाली में हम दिवाली में पूजा करें। देखना आपको ज़रूर वो प्रसन्न होकर आशीर्वाद देंगे। अब अगली जो गलती है वो चीज़ ध्यान रखने वाली ये है कि मंदिर में मुद्रा आभूषण रखना है। माँ लक्ष्मी की पूजा के दौरान आप अपने मंदिर में कुछ मुद्रा आभूषण रख सकते हैं। छोटी थाली में कुछ नोट अपनी स्वर्ण आभूषण रखें, उनका हल्दी केसर से तिलक करें। ये उपाय लक्ष्मी माता की कृपा पाने के लिए बहुत शुभ माना जाता है।
इसके साथ ही अपनी तिजोरी को साफ करें और उसमें हल्दी का तिलक करें। अब जो ये चीज़ है, ये चीज़ ये है कि आपने क्या करना है, दिवाली के दिन सुबह भी कर सकते हो आप, पहली से अपनी तैयारियाँ बिल्कुल कर सकते हो, निश्चिंत होकर कर सकते हो, या फिर जब ये पूजा पाठ हो जाती है और सामग्री जो पूजा हवन में आपने रखी है उसको दूसरे दिन आप वहाँ पर रख सकते हो, वो अपनी इच्छा अनुसार आप कर सकते हो। कहते हैं दिवाली के दिन माँ लक्ष्मी आपके घर में ज़रूर पधारती हैं, तो वो उसी घर में जाती है जहाँ पर स्वच्छता होगी, जहाँ पर जाले नहीं लगे होंगे, गंदगी नहीं होगी, एंट्री साफ सुथरी हो, रंगोली का प्रयोग करो और तोरण लगाओ, सुंदरता बना के रखो। जैसे आपको खुद इच्छा हो अपने घर में घुसने की, वैसी माँ लक्ष्मी को भी इच्छा होगी, है ना। तो मन में और घर में नेगेटिविटी नहीं होनी चाहिए, नकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव वहाँ पर नहीं होना चाहिए। कपूर आप जलाओ, लौंग आप जलाओ, ताकि वहाँ की जो एक वातावरण है वो स्वच्छ बन सके और माँ लक्ष्मी उस घर की तरफ आकर्षित हो सके। तो जब ये आप उपाय कर रहे हो तो आपने क्या करना है, एक थाली में आप मुद्रा या आभूषण जैसे चांदी के सिक्के आप रख सकते हो, अगर वो अफोर्ड नहीं कर सकते तो नॉर्मल सिक्के रख लो, ठीक है। साथ ही साथ आप अपने यूज़ करें गहने, गंगा जल से धुल के आप वहाँ पर रख दीजिए पूजा पाठ के समय पे। एक गड्डी नोट की, 10-10 की, 5-5 की, जो भी हो, 5 के नोट तो अब नहीं आते फिलहाल, पर 10 के नोट या 20 के नोट यथाशक्ति अनुसार जितने हो सके वो रख लो। फिर उन्हीं नोटों को, उन्हीं आभूषणों को अपनी तिजोरी में रख दो। आप तिजोरी उस दिन ज़रूर साफ करनी है। उसमें एक आप चाहे कुमकुम से चाहे हल्दी से, वैसे शुभ होगा, एक तो स्वास्तिक बना लें, ठीक है, और महालक्ष्मी का एक च- जिसमें गणेश भगवान हो, वो चांदी का सिक्का वहाँ रख दें। आप पोटली बनाकर भी रख सकते हो, पीली कौड़ियाँ रख सकते हो, आ, जो पीले कपड़े में, और मलमल के कपड़े में आप ये क- प्रयोग करें, पीला कपड़ा हो तो बहुत बेहतर है, ठीक है। उस पर आप रखिए, देखिए माँ लक्ष्मी उस तरफ ज़रूर आकर्षित होती है और माँ लक्ष्मी उस तिजोरी को हमेशा भर के रखती है। दूसरी चीज़ क्या है, तिजोरी को साफ और व्यवस्थित रखना है। अब वो कैसा है, जैसे मेन पार्ट क्या है, अब आपका माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना है तो अपनी घर की तिजोरी आप ज़रूर बनाएं। एक तो आप, मैंने देखा है कई घरों में अब तिजोरियों का ट्रेंड ही खत्म हो गया, तिजोरियाँ है ही नहीं। तो जिन लोगों की तिजोरियाँ नहीं है वो तिजोरियाँ ज़रूर बनवाएं और उसको साफ रखना है और व्यवस्थित रखना है, क्योंकि दिवाली पर तिजोरी साफ करना एक महत्वपूर्ण कदम माना जाता है। तिजोरी को अच्छे से साफ करें, उसमें धूप दीप जलाएं, खुशबूदार बना दें उसे। तिजोरी में हल्दी केसर से तिलक करें, जिसमें माँ लक्ष्मी कृपा आप पर बनी रहे। ध्यान दें कि नई मुद्रा, खासकर हाल के दिनों में कमाए हुए पैसे को तिजोरी में रखें, पुराने पैसे नहीं, हाल ही में कमाए हुए। इन छोटे-छोटे उपाय को अपनाकर आप दिवाली पर अपने घर में लक्ष्मी माता का स्वागत कर सकते हैं और साथ ही साथ अपने व्यापार या वित्तीय स्थिति को बेहतर बना सकते हैं। तो जिन लोगों को भी घर में ना पैसों की प्रॉब्लम हो रही है, पैसों से रिलेटेड कोई भी दिक्कत है या कर्जा उधारी बहुत है, ये एक समय है दिवाली के, जो छोटी दिवाली और बड़ी दिवाली का ऐसा समय है। छोटी दिवाली में माँ काली का पूजन ज़रूर करें, उनका ध्यान ज़रूर करें, ठीक है। वैसे ही आपने बड़ी दिवाली के दिन माँ लक्ष्मी का, गणेश भगवान का, धन कुबेर देवता, अष्टलक्ष्मी मैया, नारायण संग उनका ध्यान कीजिए, उनको विनती कीजिए कि माँ आज दिवाली है और दीपावली पे आपने हमारे घर में ज़रूर कदम रखने, स्थिर वास रखना है, हमारे अंधन के भंडारे भरने, जो भी पाप कर्म है हमारे नष्ट करने हैं और सत्कर्म का आशीर्वाद देना है। ये प्रार्थना करते हुए आप दिवाली का प्रारंभ कीजिए और दिवाली पर अपनी तिजोरी, झाड़ू का आप दुरुपयोग मत होने देना। उस दिन झाड़ू नया खरीद के लाएं, पुराना झाड़ू आप चाहें तो उससे एक दो दिन पहले ही आप किसी मंदिर में छुपके से रख के आ जाएं, कहीं पर भी किसी ऐसी जगह पे रख के आ जाएं जहां मतलब कोई पैर ना लगाए, खासकर झाड़ू पे। आपने ध्यान रखना है झाड़ू पे पैर नहीं लगना चाहिए। माँ लक्ष्मी का जैसे मान लो माँ लक्ष्मी ही मानी गई है झाड़ू, तो उनका ध्यान रखना है, ठीक है। पीपल के पेड़ में आप जल ज़रूर चढ़ाएं, अगर संडे नहीं है उस दिन तो। और दूसरा क्या है, नारायण भगवान जी का कोई भी मंत्र जैसे ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का भी जाप ज़रूर कीजिए। अगर आपको भी मेरे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट में हैप्पी दिवाली, जय महालक्ष्मी, जय श्री नारायण भगवान जी आप ज़रूर लिखिए। दरबार से बने रहिए और सभी भक्तों का धन्यवाद। जय माता दी, जय माँ डाट।